पहले सिर्फ मैं ग्रोइंग करती थी, फिर ग्रोइंग करने के बाद धीरे धीरे प्रोसेसिंग में आ गई। ये मशरूम का कीमा है। जैसे आपको ready to eat cutlets, nuggets, seekh kebabs मिलते हैं, वैसे ही हम मशरूम के बना रहे हैं। ये मशरूम की मसाला बड़ी है, इसको चाहे तो आप अपने दाल में, सब्जी में तड़का लगा के खाइए या आलू बड़ी बना के खाइए, जो भी आपकी रेसिपी है। मशरूम की सबसे अच्छी खासियत यही है, ये बंद कमरे की खेती है, इसमें आपको खेत में जाने की ज़रूरत नहीं है। एक कमरे से 2 बैग से स्टार्ट किया था, आज वो 4-5 कमरों में फैल के काफ़ी प्रोडक्शन होता है और ये वर्टिकल farming है। पहले मैं एम्प्लॉई थी, अब मैं एम्प्लॉयर हूँ।
हमारे पीछे ये जो आप खाने पीने का सामान देख रहे हैं, इसको देखने के बाद आपके मुंह में भी पानी आ जाएगा, क्योंकि यहाँ आप देख सकते हैं पानी के बताशे लगे हैं, पकौड़े, डोनट्स, गुजिया, तमाम तरीके के अलग अलग अचार और ऐसी ही बहुत सी खाने पीने की चीज़ें। तो निश्चित रूप से मुंह में पानी आना लाजमी है। और आपको एक ख़ास चीज़ बता दें इन प्रोडक्ट्स के बारे में, इन उत्पाद के बारे में, कि ये जितने भी उत्पाद आप देख रहे हैं ये सब मशरूम से तैयार किए गए हैं। जी हाँ, बिल्कुल, ये सारी चीज़ें, ये पानी के बताशे भी मशरूम के बने हैं। और अब हम आपको मिलवाने जा रहे हैं उस महिला से जिन्होंने इन चीज़ों को बनाया है, जो इनको तैयार करती हैं, जो कभी पेशे से एक शिक्षिका हुआ करती थी, लेकिन अब वो एक महिला किसान बन चुकी हैं और साथ ही एक उद्यमी भी। हमारे साथ में इस समय दीपा जी हैं, उनसे बातचीत करेंगे। दीपा जी, बहुत बहुत स्वागत आपका।
Thank you.
दीपा जी, ये बताइए कि पहले आप Teaching में थे, फिर Teaching से इस तरफ khetiKisani में आ जाना बड़ा अलग तरीके का।
हाँ, पहले मैं Teaching में थी, कुछ अनअवॉइडेबल सर्कमस्टांसेस की वजह से मुझे Teaching जॉब छोड़नी पड़ी। फिर मैं अपनी हॉबी गार्डनिंग परस्यू करती रही। उस गार्डनिंग में से ही ये मशरूम निकल के आया और वो धीरे धीरे कब प्रोफेशन बन गया, ये गॉड की ग्रेस है।
हम ये देख रहे हैं इतनी सारी चीज़ें, पानी बताशे हमने भी खाए हैं, लेकिन ये मशरूम के बने पानी के बताशे तो पहली बार देख रहे हैं।
जी, हम पहले सिर्फ मैं ग्रोइंग करती थी, फिर ग्रोइंग करने के बाद धीरे धीरे प्रोसेसिंग में आ गई। तो प्रोसेसिंग में जब आप काम करने लगते हैं, आपको अपने आप आइडियाज़ आते हैं। फिर हमने सोचा क्यों ना ऐसा कुछ बनाया जाए कि लोगों को पसंद आए। पानी के बताशे मुझे भी बहुत पसंद है, इसलिए फिर हमने हेल्दी बताशे यानी कि पानी के बताशे बनाए। इसे हमने आटा, सूजी और मशरूम पाउडर्स को मिला के बनाया है।
तो ये वही मशरूम है जो हम लोग सब्जी में इस्तेमाल करते हैं, बाज़ार में मिलता है, वही है?
नहीं, ये है एग्जॉटिक ऑयस्टर मशरूम। ये केमिकल फ्री मशरूम्स हैं और इसकी nutrition properties as compare to button mushroom ज़्यादा हैं। अब इसके सूखे पाउडर की दवाइयाँ बनती हैं, तो आप सोच सकते हो ये कितना हेल्दी है। तो उसी पाउडर से हमने ये मशरूम के बताशे बनाए हैं। हमारा मकसद है कि अगर फ्रेश नहीं तो प्रोसेस्ड फॉर्म में लोग मशरूम खाएँ। तो अगर आप पानी के बताशे खा रहे हैं तो एक तरह से आप स्वाद तो ले ही रहे हैं, तो इनडायरेक्टली आपके पेट में मशरूम जा रहा है, मशरूम के गुण जा रहे हैं, तो न्यूट्रिशियस है। इसे आप गिल्ट फ्री होके कितना भी खा सकते हैं।
मैम, एक चीज़ जानना चाहेंगे आपकी हम जर्नी के बारे में, जो यात्रा है आपकी एक शिक्षिका से और उद्यमी एक किसान बनने तक की, उसके बारे में भी जानना चाहेंगे कि कब ये बदलाव आया, कैसे khetiKisani में आ गए।
जैसे मैंने बताया गार्डनिंग तो मैं करती थी, जब गार्डनिंग में कभी मशरूम नहीं ग्रो किया था, तो जब मशरूम ग्रो किया तो बहुत अच्छा हुआ।
कब किया पहली बार?
ये 2020 में किया मैंने।
4 साल हो गए।
हाँ जी, हाँ जी। पहले सिर्फ ग्रो किया, उसके बाद फिर बीज बनाना सीखा, फिर उसके बाद एक और वैरायटी, जैसे पहले मैं सिर्फ वाइट फ्लोरिडा करती थी, फिर पिंक डीजामोर की, फिर गर्मी की मशरूम, मिल्की मशरूम की। तो जब मैं मशरूम ग्रो ही कर रही थी, फिर मैंने अपने आप को सर्टिफाई करने के लिए, थोड़ी और जानकारी लेने के लिए ट्रेनिंग ली। स्टेट मशरूम लैब अलीगंज से सर्टिफाइड ट्रेंड हो गई। जब बहुत अच्छा प्रोडक्शन करने लगी तो सोचा इसको प्रोसेस कैसे करना है, तो प्रोसेसिंग डिपार्टमेंट से इसकी कैसे इसके पाउडर बनाने हैं, कैसे ड्राई फॉर्म करना है, कैसे इसके और प्रोडक्ट्स बन सकते हैं, वो मुझे प्रोसेसिंग डिपार्टमेंट ने सिखाया। फिर वो सीखने के बाद फिर अब अपने आइडियाज़ लगा के हम धीरे धीरे करते जा रहे हैं। अब जैसे इस बार हम बेकरी के ये डोनट्स लेके आए हैं, जार केक लेके आए हैं, और ये सेवरी पेस्ट्रीज़ यानी कि मशरूम इम्फेंडा, मशरूम पकौड़ा, ये सब लेके आए हैं।
ये तो बिल्कुल गुजिया जैसा दिख रहा है, होली की गुजिया।
हाँ जी, ये गुजिया जैसा इसलिए दिख रहा है क्योंकि लोग गुजिया को ही जानते हैं, लेकिन ये सेवरी पेस्ट्री से मशरूम इम्फेंडा है। अब हम क्योंकि अवेलेबल उस फॉर्म में है इसलिए लोग इसे गुजिया के नाम से ही जानते हैं, है ना। अब इसमें हम कुछ स्वीट डाल दें तो ये स्वीट पेस्ट्री हो गई, हमने इसमें मशरूम डाला है तो ये मशरूम पेस्ट्री है, मशरूम इम्फेंडा। अब जैसे वही बात है ना, लोग मशरूम के नाम से सिर्फ गोल गोल मशरूम ही जानते हैं, तो इसको देख के लोग इसे गुजिया ही समझते हैं। लेकिन ये हमारा है ऑयस्टर मशरूम।
ये जो आप लोग मशरूम करते हैं कौन सा है ये?
मैं दो वैरायटी ग्रो करती हूँ, प्लूटोरस फ्लोरिडा एंड प्लूटोरस डीजामोर, और गर्मियों में मिल्की मशरूम।
तो ये मशरूम की पहले खेती, फिर उस खेती से प्रोसेसिंग तक जो आना हुआ आपका, कैसे मतलब ये यात्रा बढ़ी, कैसे मन में आया कि अब इसके प्रोसेसिंग पे चलना है?
जब हम ग्रो कर रहे थे तो हम डेली अपने डोमेस्टिक कंजम्पशन के लिए तो ग्रो कर ही ले रहे थे, लेकिन जब हम इसे मार्केट में सेल करने के लिए गए तो वहाँ पे दिक्कत आई क्योंकि लोग इसे जानते ही नहीं हैं। अब लोगों की भी गलती नहीं है, जानते इसलिए नहीं है क्योंकि मार्केट में अवेलेबल ही नहीं है, क्योंकि ग्रोअर्स इसके कम हैं। तो इसलिए हम इसे प्रोसेसिंग फॉर्म में लेके आए हैं ताकि लोग जब खाते हैं उन्हें अच्छा लगता है तो वो तुरंत ले लेते हैं। तो और प्रोसेसिंग में ये अच्छा है ना कि आप उन्हें अपने हिसाब से स्वाद चखा सकते हैं, क्योंकि अगर बाई चांस लोग अच्छे से सब्जी नहीं बना पाते हैं तो वो दोष इसी को देते हैं कि बेकार है, जबकि ये बेकार नहीं है, आप अच्छे से नहीं बना पाए। इसीलिए हम यहाँ पे बना के लाए हैं और उन्हें बताते भी हैं कि आपको ऐसे बनाना है ताकि वो इसको और कंज्यूम कर सकें।
आपके जो ये प्रोडक्ट्स हैं इनको आप बेचते कैसे हैं? प्रोसेसिंग तो आपने कर ली, फिर अब इनको बेचने के लिए क्या प्लेटफॉर्म आपका रहता है?
जैसे हमने कई बेकरीज़ में अपने प्रोडक्ट्स रखे हुए हैं, फ्रेश मशरूम्स रखे हुए हैं, वहाँ पे ऐसे बेकरी प्रोडक्ट्स भी रखे हुए हैं। इसके अलावा भी हम वीकली मार्केट्स में अपने ये स्टॉल लगाते हैं। जैसे आज हमने यहाँ स्टॉल लगाया, हम वीकली मार्केट्स में लगाते हैं। और मेरे सेटअप के बाहर ही हमने एक मशरूम बूथ लगा रखा है जहाँ पे डेली हम ये सब आइटम्स को आपके लिए अवेलेबल कराते हैं। प्लस जो लोग अपने घरों में उगाना चाहते हैं हम उनको ट्रेनिंग्स भी देते हैं।
ताकि इसमें लोगों को इसके बारे में अवेयरनेस होए और फिर वो लोग उस मशरूम के साथ साथ इसको भी कंज्यूम करें।
कितनी तरह के प्रोडक्ट्स हैं, जैसे पानी बताशे हमें दिख रहे हैं, डोनट्स हमें दिख रहे हैं, पकौड़े दिख रहे हैं, ये चिली गार्लिक करौंदा, ये अलग अलग पिकल्स जो हैं, अचार जो हैं वो हमें दिख रहे हैं, ये जार केक एक दिख रहा है। इसके अलावा और क्या क्या उत्पाद, क्योंकि कई पैकेट्स हैं, तो ये आप बताएंगे क्या क्या चीज़ें हैं यहाँ पे?
देखिए, हमारे पास ड्राई मशरूम प्योर पाउडर है। इस पाउडर से हम लोग काफ़ी सारे बेकरी प्रोडक्ट्स बनाते हैं। इस प्योर पाउडर को आप अपने दाल, सब्जी, वेजिटेबल में भी डाल के प्रोटीन रिच डिश बना सकते हैं। फिर हमारे पास ड्राइड मशरूम है। ड्राइड मशरूम में मशरूम की शेल्फ़ लाइफ बहुत बढ़ जाती है। अब वो 1 साल तक सही रहेगा अगर आपने अच्छे से उसे ज़िप पैकिंग करी है। उसको फिर जब भी आपको कंज्यूम करना है गर्म पानी में डालिए, वो रिहाइड्रेट हो जाएगा। फिर आप उसकी करी वाली सब्जी, सूखी सब्जी कुछ भी बना लीजिए। फिर हमारे पास मशरूम की मसाला बड़ी है। फिर हम फ्रोज़न,
हम देख रहे हैं बड़ी का पैकेट आप ज़रूर दीजिएगा एक, हम देखेंगे बिल्कुल। ये हाँ,
ये मशरूम की मसाला बड़ी है, इसको चाहे तो आप अपने दाल में, सब्जी में तड़का लगा के खाइए या आलू बड़ी बना के खाइए, जो भी आपकी रेसिपी है। फिर अब हम फ्रोज़न फॉर्म में भी हैं, जैसे ये मशरूम फ्रोज़न फॉर्म है, ये मशरूम का कीमा है। जैसे आपको ready to eat cutlets, nuggets, seekh kebabs मिलते हैं, वैसे ही हम मशरूम के बना रहे हैं, ताकि बस पैकेट खोलो, तलो और खाओ। है, अगर अच्छा लगेगा तो फिर इस तरह से हमारा मशरूम का कंजम्पशन बढ़ेगा, और जब बढ़ेगा तभी लोग जानेंगे।
कितनी तरह के प्रोडक्ट्स बना रहे हैं आप अभी, कोई नंबर बताएंगे अप्रॉक्स?
अभी हम गिन नहीं रहे हैं, बस बना रहे हैं।
बना रहे हैं।
हाँ, और देख रहे हैं जो ज़्यादा लोगों को पसंद आ रहा है तो उसकी हम वैरायटीज़ लेके आ रहे हैं। जैसे हम ये डोनट्स में वैरायटीज़ लेकर आए हैं, हम ये पिकल्स में वैरायटी लेकर आए हैं।
Teaching करते थे वहाँ ज़्यादा मज़ा आता था या इसमें मज़ा आता है?
देखिए, Teaching में अपना मज़ा था, लेकिन इसमें ज़्यादा मज़ा है। वैसे Teaching अभी भी है, पहले सब्जेक्ट की Teaching थी, अब मशरूम सब्जेक्ट हो गया है बस। बाकी पहले मैं एम्प्लॉई थी, अब मैं एम्प्लॉयर हूँ। और बाकी तब बंधी हुई सैलरी थी, अब सैलरी मेरे हाथ में, मैं जितना अपने आप को स्ट्रेच कर सकूँ, है ना, और लोगों को अपने साथ जोड़ सकूँ। पहले तो मैं ही किसी की आगे जुड़ी थी, लेकिन अब मेरे पास ये पावर है कि मैं अपने साथ कितनों को भी जोड़ सकूँ। तो वही मकसद है कि हम और लोगों को जोड़ें और इसको मतलब ऐसा टाइम आए कि हर सब्जी मंडी में सब्जी वालों के पास ऑयस्टर मशरूम भी होए।
अच्छा, ये जो खेती करते हैं इसकी ऑयस्टर मशरूम की, तो ये क्या कहीं ज़मीन वगैरह आपने ली फिर जब खेती करने का सोचा, या मतलब कोई जगह लेके वहाँ, क्योंकि ये कमरों में शायद ये करते हैं, तो कैसे आप करते हैं?
मशरूम की सबसे अच्छी खासियत यही है, ये बंद कमरे की खेती है, इसमें आपको खेत में जाने की ज़रूरत नहीं है। और हर घर में एक ऐसा कमरा ज़रूर होता है जो यूज़ नहीं हो रहा है, तो वहाँ आप यूज़ कर सकते हैं। ये पूरी तापमान की खेती है, आपको एक टेम्परेचर ह्यूमिडिटी मेंटेन करनी है। अगर आपने वो टेम्परेचर ह्यूमिडिटी मेंटेन कर ली तो आप बहुत अच्छे से मशरूम का प्रोडक्शन कर सकते हैं। तो मैं भी अब मेरा पूरा सेटअप मेरे घर पे ही है। एक कमरे से 2 बैग से स्टार्ट किया था, आज वो 4-5 कमरों में फैल के काफ़ी प्रोडक्शन होता है। और ये वर्टिकल farming है, जैसे नॉर्मली खेती खेत में ऐसे जाती है, ये वर्टिकल है, तो वर्टिकल आप आसमान is the limit.
ऐसे भी कर लें।
तो स्काई is the limit जो आप बोल रहे हैं, तो अब आगे का लक्ष्य?
आगे का लक्ष्य यही है कि हम अपना काम अच्छे से करें और लोगों में अवेयरनेस फैला सकें कि ऑयस्टर मशरूम एक और मशरूम है, ऑयस्टर मशरूम, उसकी कई वैरायटीज़ हैं और ये लोग कंज्यूम करें। लोगों अभी 80% लोगों को ऑयस्टर मशरूम के बारे में पता ही नहीं है। अभी आप मशरूम बोलो सीधा कहेंगे वो गोल बटन वाला। तो मैं चाहती हूँ कि लोगों में अवेयरनेस फैले, सब जाने कि ये ऑयस्टर मशरूम्स हैं, मिल्की मशरूम्स हैं और लोग इसको कंज्यूम करें।
बहुत बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। तो आपने देखा यहाँ पर कि कितनी तरह के जो उत्पाद आप देख रहे हैं खाने पीने के, यहाँ पर ऑयस्टर मशरूम के बने हुए दिख रहे हैं। और जिस तरह से दीपा जी कभी वो Teaching के प्रोफेशन में थी और उसके बाद वहाँ से खेती की तरफ आना, फिर फूड प्रोसेसिंग की तरफ आना, हालांकि शिक्षण कार्य अब भी जारी है। फ़र्क इतना है कि तब विषय पढ़ाया जाता था जो वो जो कॉलेज में दिया था, स्कूल में दिया था वो था, लेकिन अब वो मशरूम की खेती के बारे में दूसरे लोगों को भी सिखाती हैं, बताती हैं और यही चाहती हैं कि कैसे इसका ज़्यादा से ज़्यादा प्रचार हो और कैसे अपने इस काम को आगे ले जाया जा सके। Shailesh Arora, Gaon Junction.